हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, अभी कुछ देर पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया है CRASHBOOK पे। उसमें हमने बताया है कि आयोग ने UPSSSC ने लेखपाल को लेकर नोटिस जारी किया है कि कब इसके फॉर्म आएंगे, कब भरे जाएंगे, शुल्क क्या होगा, लास्ट डेट क्या होगा और इसमें करेक्शन करने का जो आखिरी डेट है वो क्या होगा। तो आपको नहीं पता तो हम बता दें कि सात जनवरी को इसका फॉर्म आ जाएगा ऑनलाइन और 28 तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे और 4 फरवरी तक इसका संशोधन करने का यानी करेक्शन का आखिरी डेट होगा। तो दोस्तों, ये इसके बारे में कुछ डिटेल है जो आपको जानना चाहिए। इसमें दोस्तों ये बता दिया गया है कि आवेदन प्रक्रिया कैसी मतलब होगी, किस तरह इसको भरना है, क्या-क्या इसमें जो एलिजिबिलिटी है वो सब क्या-क्या मांगा गया है। तो आपको बता दें कि देखो, इस भाग में लॉगिन करने के उपरांत अभ्यर्थी को जो pet 2021 में जो माता पिता का नाम, आ, नाम खुद का, उत्तर प्रदेश मूल निवास श्रेणी ई डब्ल्यू एस क्षैतिज आरक्षण संबंधित जो भी विवरण होंगे, जन्म तिथि, लिंग, वैवाहिक स्थिति आदि, वो जब आप भरेंगे फॉर्म अपने आप उसमें पहले से दिखाएगा, क्योंकि वो सर्वर पे सेव होगा। और साथ साथ आपको यस नो का जो विकल्प है उसको चयन करते हुए, चूज करते हुए आगे बढ़ते रहना है। इसमें सब कुछ जो आपने पहले pet में डाल रखा है उसको सब कुछ दिखेगा आपको। और दोस्तों, उसके बाद नीचे आपको एक इंटर वेरिफिकेशन जो कोड होता है वो देना होगा, फिर सबमिट करना होगा। जब उसको आगे करेंगे प्रोसीड तो अभ्यर्थी का जो आवेदन पत्र है वो प्रदर्शित होगा, जिसमें ग्यारह नंबर का रजिस्ट्रेशन नंबर सहित आपका विवरण दिया रहेगा। ठीक है, तो दोस्तों उसके बाद आता है ये फोटो एवं हस्ताक्षर वाला। तो इसमें ये बता रखा है कि जो जो 2021 में आपने अपलोड की थी फोटो और हस्ताक्षर, वो आपको पहले से दिखाई देंगे, कोई उसमें परिवर्तन या संशोधन नहीं करना है, वो होगा भी नहीं। और साथ साथ ये बताया गया अभ्यर्थी का जो फोटो तथा हस्ताक्षर होंगे व्यू के तुरंत उपरांत ही कंटिन्यू का बटन क्लिक करने का वो ऑप्शन दिखेगा आपको। फिर और भी कई सारे डिटेल दे रखे हैं इसमें, जिसमें यस नो का आपको ऑप्शन चूज करना है अपने एलिजिबिलिटी के अनुसार, जो भी उसमें मांगा रहेगा डिटेल, ठीक है, उस पर डिक्लेरेशन वगैरह होगा, उसको यस ओके करके आप आगे प्रोसीड करेंगे और फी वगैरह पेमेंट करेंगे। तो यहाँ पे वो जो भी चीज़ें हैं आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, और भी कई चीज़ें हैं जो आपको जानना चाहिए। बाकी पेमेंट वगैरह तो आप खुद कर सकते हैं, उसमें कोई बताने वाली चीज़ नहीं है। बैंक का गेटवे खुल जाएगा, आप पेमेंट कर सकते हैं। और देखिए शुल्क वगैरह जो दे रखा है दोस्तों, जो जनरल है, अनारक्षित है या सामान्य है, उसकी ऑनलाइन प्रक्रिया फ़ी है पच्चीस रुपये। आवेदन फ़ीस शुल्क ज़ीरो रुपये दिखा रहा है, लेकिन ऑनलाइन प्रक्रिया जो फ़ी है वो पच्चीस रुपये है और फ़ीस शुल्क योग ऑनलाइन प्रक्रिया दोनों मिला के पच्चीस ही दिखा रहा है। ओबीसी का पच्चीस है, अनुसूचित जाति का पच्चीस है और अनुसूचित जनजाति का पच्चीस है। फिजिकली हैंडीकैप्ड जो होते हैं, विकलांग जन, दिव्यांग जन, उनका पच्चीस दिखा रहा है। तो दोस्तों, और जो स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित हैं, भूतपूर्व सैनिकों एवं महिला अभ्यर्थियों का जो क्रमांक है एक से चार तक का उल्लेखित जो उनके मूल श्रेणी के अनुसार फीस शुल्क देय होगा, उसमें सब मेंशन कर रखा है। और बाकी ये तो कोई वो बड़ी चीज़ नहीं दे रखा है, सिंपल वही सब चीज़ें हैं, काफ़ी अच्छे से इन्होंने डिटेल दे रखा है। फिर ही उसने ये बोला कि आप फॉर्म अगर फिलअप कर दे रहे हैं, सबमिट कर दे रहे हैं, तो उसका एक आप प्रिंट आउट रख लें, फ्यूचर में आपका काम आएगा। इनकेस अगर कोई त्रुटि हो जाती है या फिर कोई भी बात हो जाती है तो आपके लिए एक प्रूफ का काम करेगा। और उसके बाद दोस्तों, सब कुछ होने के बाद, फ़ी वगैरह जमा होने के बाद, अपना अब जो प्रिंट आउट है वो ले ले लेने के बाद अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट होम पेज पर जाकर अप्लीकेंट सेगमेंट के अंतर्गत दिए गए एक लिंक आएगा, जिस लिंक में आपको update your transaction ID by double verification पर क्लिक कर विज्ञापन की अंतिम तिथि तक प्रिंट कर सकता है। तो ये बस बोलने की ज़रूरत नहीं है, आप पढ़ लेंगे आपको पता चल जाएगा। बेसिकली इस वीडियो बनाने का मेन चीज़ ये था कि आ, क्या क्या सिलेबस है, सिलेबस के बारे में हमको जानना था। अब देखिए, ये तो आप कर सकते हैं दोस्तों, ये पदों का विवरण दे रखा है, कितना कहाँ है, किस जाति में कितना है। अनारक्षित में बत्तीस सौ इकहत्तर है, अनुसूचित जनजाति में सोलह सौ नब्बे है, पिछड़ा वर्ग इक्कीस चौहत्तर है, जनजाति जो एक सौ बावन है, टोटल आठ हज़ार पचासी सीटें हैं। और ये देखिए विभाग वगैरह दे दिया है, कितना क्या है, ये उतना आपको डीप में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मेन आपका होना चाहिए कि आपका एलिजिबिलिटी आप क्राइटेरिया कर रहे हैं कि नहीं, बाकी ये तो डिटेल दे रखा है। तो दोस्तों ये आयु सीमा जो दिया है इसने 18 से 40 वर्ष के आयु के बीच में जिन्होंने pet का क्वालिफाई किया है वो भर सकते हैं लेखपाल का। हालांकि अभी इसमें कहीं ये नहीं मेंशन है कि कितना परसेंटाइल उन्होंने डिमांड कर रखा है कि इतना चाहिए, कितने, जिस दिन फॉर्म आएगा आपको उसमें पता चल जाएगा कितना चाहिए, लेकिन मान के चलिए 75 तो होना ही चाहिए। तो आपकी तैयारी है 70 75 है तो आप निश्चिंत रहें, आपका हो सकता है। और एज में छूट मिलेगा, रिलैक्सेशन मिलेगा ओबीसी एससी एसटी वालों को, और भूतपूर्व सैनिक है उनको भी कुछ फ़ायदा होगा, ईडब्ल्यूएस वालों को कुछ बेनिफिट मिलेगा।
और दोस्तों आपको ये बता दें कि जो परीक्षा का आयोजन होना उनमें देखिए सौ प्रश्न आएंगे, ठीक है, जिसमें चार सब्जेक्ट रहेंगे। एक सामान्य हिंदी रहेगा, पच्चीस क्वेश्चन आएंगे जिसमें पच्चीस नंबर के होंगे। गणित आएगा पच्चीस नंबर का, पच्चीस क्वेश्चन होंगे। सामान्य ज्ञान होगा पच्चीस, पच्चीस नंबर के होंगे। और ग्रामीण परिवेश जो आएगा यानी ग्राम समाज एवं विकास, वो पच्चीस होंगे। इसमें आपका एक चीज़ और है, इसी पच्चीस क्वेश्चन में आपका यूपी स्पेशल भी आएगा और इसी में आपका ग्रामीण परिवेश भी रहेगा, यानी टोटल मिलाकर पच्चीस ये हो जाएंगे। और सामान्य ज्ञान में आपको पता है ये चार सेक्शन होता है, चार सेक्शन ही होगा। एक तरह से करंट अफेयर भी पूछ सकता है, थोड़ा बहुत किसी में भी डाल सकता है, या तो ग्राम सामान्य ज्ञान में डालेगा या इसमें डालेगा। तो आप ये दो घंटे का पेपर है, एक सौ बीस क्वेश्चन, एक सौ बीस मिनट मतलब पेपर है, सौ क्वेश्चन आने वाले हैं। अब देखिए इसमें निगेटिव मार्किंग होगा एक बटे चार, यानी पच्चीस परसेंट नंबर काटा जाएगा। अगर, अगर एक क्वेश्चन सौ परसेंट का है तो अगर गलत करते हैं यानी एक बटे चार कहा जाए तो पच्चीस परसेंट नंबर काटेगा एक क्वेश्चन पे। इसमें बाकायदा इसन्होंने दे दिया है कि पाठ्यक्रम में क्या आएगा। इसके पहले तक इतना डीप में नहीं देता था आयोग, लेकिन अब की बार क्या हुआ, उन्होंने एक एक चीज़ मेंशन किया है कि कौन सा टॉपिक से पूछेगा, क्योंकि आपने pet का पेपर दिया होगा उसमें भी उन्होंने अच्छे से मेंशन किया होता और नाइन्टी नाइन पर नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट उसी टॉपिक से आया था। तो हिंदी का देखिए, समास, पर्यायवाची, विलोम, तत्सम, तद्भव, संधियाँ, वाक्यांशों के लिए एक शब्द निर्माण, लोकोक्तियाँ, मुहावरे, ये सब अपठित गद्यांश वगैरह, वचन, लिंग, कारक, काल, वर्तनी, इस पर क्वेश्चन आएंगे हिंदी में। हिंदी इजी है, आप हिंदी थोड़ा पढ़ लें। और गणित का क्वेश्चन है, पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, तो पता ही नंबर सिस्टम है, परसेंटेज है, प्रॉफिट लॉस है, स्टैटिस्टिक्स है, और बारंबारता वगैरह जो पूछता है इसमें, पाई चार्ट वगैरह है, टेबुलर चार्ट है, ये तो आपको pet में भी देखने को मिला था। बाकी मीन मीडियन मोन वगैरह जो आता है वो आएगा। फिर अलजेब्रा पोर्शन आता है। अलजेब्रा पोर्शन में मैथ को इस, इसने बेसिकली तीन चीज़ों में डिवाइड कर दिया है। एक है अंकगणित एवं सांख्यिकी, दूसरा बीजगणित, तीसरा रेखा गणित। अब बीजगणित में क्या पूछता है, एलसीएम एचसीएफ हो गया, आपके जो समीकरण वाले क्वेश्चन आते हैं, इक्वेशन वाले, वो आएंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, गुणनखंड, क्षेत्रफल जो मेंसुरेशन वगैरह होते हैं, ये हो गया। उसके बाद आपका जो रेखा गणित है उसमें आपका त्रिभुज वगैरह यानी ट्रायंगल वगैरह, पाइथागोरस वगैरह और रेक्टेंगल, स्क्वायर, पैरेललोग्राम वगैरह ये सब आएंगे। क्षेत्रफल यानी आपका सरफेस एरिया वगैरह जो क्वेश्चन आप बनते हैं वो सब पूछेगा। टू डी, थ्री डी, वृत्त, सर्कल, ये सब आएंगे। और तीसरा जो है सामान्य ज्ञान का, इसमें तो आपको पता है कि जो जनरल साइंस है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, वो आता है। करंट अफेयर पूछेगा। आपका सबसे अधिक फोकस अगर करेगा तो आपको इतिहास में प्राचीन पे नहीं करता, मेडिवल पे भी नहीं करता, ज़्यादा करेगा तो आपका आधुनिक पे करेगा।
जो आपका आधुनिक भारत है, मॉडर्न हिस्ट्री, उस पर ज़्यादा फोकस करता है, क्योंकि वो जो स्वतंत्रता आंदोलन वगैरह है, आपने pet में भी देखा होगा, उस पर अलग से उन्होंने दे रखा था कि स्वतंत्रता आंदोलन को ज़्यादा उन्हें तवज्जो दिया था। इसमें वो है, रहेगा भी क्वेश्चन बेसिकली उसी पर ज़्यादा बनते हैं। बाकी अर्थव्यवस्था, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, ये सब तो आएगा ही। और भी कुछ टॉपिक वगैरह दिख रहे हैं आपको, वो आप अच्छे से करिए। और इसका भूगोल वगैरह कुछ क्वेश्चन देख लीजिएगा, उसमें अच्छे से उसने दे रखा है कि विश्व भूगोल भी पूछेगा, भारत का भूगोल तो आएगा ही, साथ साथ विश्व का भूगोल पूछेगा। कंप्यूटर्स कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं यहाँ पे। चौथा पोर्शन है आपका ग्रामीण परिवेश एवं विकास। ये आ, मैं टेलीग्राम पे इसका PDF वगैरह अपलोड कर दूंगा, अच्छा अच्छा आप पढ़ सकते हैं। अदरवाइज अगर टाइम मिलेगा तो हम इसका एक छोटा सा वीडियो बनाएंगे, चार पांच लेक्चर रहेगा, उसमें आपको जो मेन चीज़ें हैं वो देखने को मिल जाएंगी। अगर आपको इस किसी और प्लेटफॉर्म पे पढ़ रहे हैं तो आप उसको पढ़ते रहिए, अच्छी चीज़ है, प्रैक्टिस करते रहिए। टाइम मान के चलिए आपके पास एक से डेढ़ महीना है पेपर के लिए, डेढ़ महीना मान के चलिए, डेढ़ महीने बाद तो आपको पेपर होगा, फरवरी लास्ट तक देखने को मिलेगा पेपर आपका। पंचायती राज क्या होता है, क्या व्यवस्था होता है ग्राम समाज का, प्रधान का, ये सब इसमें बेसिकली देखने को मिलता है। लेखपाल का जो काम होता है वही सब मेनली इसमें पूछा जाता है ग्रामीण परिवेश वगैरह में, क्योंकि आपको काम करना लेखपाल वाली तो ज़मीनी स्तर पर जाकर करना होता है, तो वो सब चीज़ें आपको जानना ज़रूरी है। और बाकी और कुछ नहीं है दोस्तों, ये सब पेपर होने के बाद नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा जैसे pet में किया गया था, तो वो तो होता ही है, कोई बड़ी बात नहीं उसमें। बाकी जो आपके सर्टिफिकेट वगैरह हैं आपने बनवा रखे हैं उसको रेडी रखिए और अपनी तैयारी को एक अच्छे लेवल पर लेके जाइए, क्योंकि आपका मान के चलिए कि चार से पाँच लाख, सत्रह अठारह लाख बच्चे जो pet में थे उनमें से अगर सत्तर पचहत्तर परसेंटाइल लेता है तो चार से पाँच लाख बच्चे बैठेंगे पेपर में, तो वही बहुत बड़ी एक रेशियो रेशियो बहुत मतलब कम हो जाती है। चार पाँच लाख बच्चे रहेंगे, आठ हज़ार पोस्ट रहेगा, तो बहुत फाइट ज़्यादा रहेगा। तो इसलिए दोस्तों ये वीडियो यहीं तक था, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो सब्सक्राइब करिए, लाइक बटन पर क्लिक करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए।